Indian Idol reality show के सीज़न 12 में एक के बाद एक दमदार टैलेंट सामने आया है। इस साल सीज़न 12 की थीम है फिर से बदलेगा देश का मौसम, Indian Idol 2020 के साथ। Indian Idol के मंच पर राजस्थान के गच्छीपुरा नागौर के Sawai Bhatt ने ऐसा जलवा दिखाया कि जजेस देखते ही रह गए। Indian Idol के कंटेस्टेंट Sawai Bhatt के पिता भी एक शानदार सिंगर है। बेटे को इतने बड़े मंच पर पहली बार परफॉर्म करते देख उनके आंसू निकल गए। अपना गुजारा चलाने के लिए पिता राजस्थान में कठपुतली का शो चलाते हैं। पारंपरिक संगीत उनकी शान है। Sawai Bhatt ने जब राजस्थानी गाने Kesariya Balam को पेश किया तो जज हिमेश, नेहा और विशाल देखते ही रह गए। हिमेश ने तो यहाँ तक कह दिया कि सनी हिंदुस्तानी और सलमान अली के बाद मैं हमेशा सोचता था कि मिशन इम्पॉसिबल थ्री कैसे होगा, लेकिन आज इसका जवाब मिल गया। सवाई ने हमेशा संगीत की साधना की है, लेकिन उनके परिवार की आर्थिक स्थिति उनके सपनों में रुकावट बन गई। हालांकि दोस्तों की मोटिवेशन के बाद उन्होंने ऑडिशन में जाने का फैसला किया। सवाई का मानना है कि जब से मोबाइल टीवी आया है, उनका कठपुतली का काम खत्म हो चुका है। सवाई ने संगीत में कोई भी औपचारिक प्रशिक्षण नहीं लिया है, लेकिन वो संगीत सीखना चाहते हैं और अपने हुनर से वो अपनी एक नई पहचान बनाना चाहते हैं। दरअसल राजस्थान की कला संस्कृति विरासत में मिलती है। ये इतनी समृद्ध है कि ढाणियों के बच्चे शुरू से ही परफॉर्म करना शुरू कर देते हैं। सवाई ने राजस्थान का मशहूर गीत Kesariya Balam अपने ऑडिशन में जजेस के सामने पेश किया। कहा जाता है कि भले ही आप राजस्थान न गए हों, लेकिन राजस्थान Kesariya Balam के सुर बनकर आपके पास ज़रूर आता है। Indian Idol के जज भी सवाई का परफॉर्मेंस देखकर मंत्रमुग्ध हो गए। उनकी तारीफ करते हुए उन्होंने कहा, सलमान और सली के बाद उनमें अपने देश की आवाज़ बनने की काबिलियत है। सवाई की आवाज़ से खुश होकर उन्हें गोल्डन माइक भी दिया गया है। अब सवाई ऑडिशन राउंड में तो जजेस को इम्प्रेस कर चुके हैं, अब आगे वो अपनी आवाज़ का जादू किस तरह से चलाते हैं और कहाँ तक पहुँच पाते हैं, ये तो शो आगे बढ़ने और एपिसोड आने के बाद ही पता चलेगा। आप देख रहे हैं घमासान डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।